संगत कोण व एकांतर कोण के गुण। Properties of corresponding angle and alternative angle. दो रेखाओं को एक तिर्यक रेखा के काटने पर संगत कोणों, एकांतर कोणों के जोड़े बनते हैं। क्या इन कोणों के जोड़ों यानी कि युग्म में कुछ संबंध होते हैं? जब प्रतिच्छेदी रेखाओं को तिर्यक रेखा काटती है तो संगत कोणों व एकांतर कोणों के युग्म बराबर नहीं होते हैं। किंतु समांतर रेखाओं को तिर्यक रेखा काटती है तो संगत कोणों व एकांतर कोणों के युग्म बराबर होते हैं। सोचें एवं चर्चा करें। यदि दो रेखाओं को एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करे और उनके संगत कोण बराबर हों, तब क्या दोनों रेखाएँ समांतर होंगी? अब प्रश्न यह है कि क्या संगत कोणों के इस गुण के आधार पर समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा के काटने पर बनने वाले अन्य कोणों जैसे एकांतर अंतःकोण, एकांतर बाह्य कोण के गुण जान सकते हैं? हाँ, इस संबंध को जानने के लिए हम दो समांतर रेखाएँ एल, एम बनाते हैं, जिन्हें तिर्यक रेखा एन बिंदु पी व क्यू पर काटती है। चित्र देखें। यहाँ कोण एक बराबर कोण पाँच संगत कोण, समीकरण एक। कोण एक बराबर कोण तीन शीर्षाभिमुख कोण, समीकरण दो। समीकरण एक व दो से कोण पाँच बराबर कोण तीन। ये कौन से कोण हैं? ये एकांतर अंतः कोण हैं। अब हम कह सकते हैं कि दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटे तो उनके एकांतर अंतः कोण बराबर होते हैं। सोचें एवं चर्चा करें। यदि दो रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटे तथा उनके एकांतर अंतः कोण बराबर हों, तब क्या दोनों रेखाएँ समांतर होंगी? करके देखें। दिए गए चित्रों में कोण एक और कोण दो के मान ज्ञात कीजिए। यदि दो समांतर रेखाओं L और M को तिर्यक रेखा N प्रतिच्छेद करती है, उत्तर के कारण भी बताइए। एक ही रेखा के समांतर रेखाएँ, lines parallel to the same line. जब दो रेखाएँ एक ही रेखा के समांतर हों तो क्या वे परस्पर समांतर होंगी? इसकी जांच के लिए दिखाए गए चित्रानुसार तीन रेखाएँ एल एम एन खींचिए, जिनमें रेखा एम रेखा एल के समांतर है और रेखा एन रेखा एल के समांतर है। रेखा एल एम एन पर तिर्यक रेखा टी खींची।
संगत कोण अभिगृहित से कोण एक बराबर कोण दो, पहला समीकरण। कोण एक बराबर कोण तीन, दूसरा समीकरण। समीकरण एक और दो से हम निष्कर्ष प्राप्त करते हैं कि कोण दो बराबर कोण तीन। परंतु कोण दो और कोण तीन रेखा M तथा रेखा N के लिए संगत कोण बनाते हैं, इसलिए आप कह सकते हैं कि रेखा M रेखा N के समांतर है। इस परिणाम को एक प्रमेय के रूप में इस तरह से लिख सकते हैं। प्रमेय एक, वे रेखाएँ जो एक ही रेखा के समांतर हों परस्पर समांतर होती हैं।